हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का My Exam YouTube channel पर। तो आज की वीडियो में हम करेंगे आपके computer के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं हाल फिलहाल के एग्जाम्स में, जो भी आपके एग्जाम हुए हैं उन सभी एग्जाम्स में computer के जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं सभी के सभी हम डिस्कस करेंगे। तो ये आप सभी को पता है कि जो भी आपके एग्जाम्स हो रहे हैं previous year question से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। जो हरियाणा पुलिस का एग्जाम हुआ था उसमें भी आपके previous year question पूछे गए थे। यदि आपने हमारी सब्जेक्ट वाइज वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो आपको अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी हरियाणा HSSC previous year, ठीक है। वहाँ पर मैंने आपका बेनिफिट क्या है, वहाँ पर मैंने हर एक आपको सब्जेक्ट वाइज वीडियो डाली हुई है, ठीक है। इंग्लिश के जितने भी प्रीवियस ईयर है अलग से, ठीक है, हिंदी के जितने भी प्रीवियस ईयर है अलग से बना के डाली हुई है और उसकी pdf भी टेलीग्राम पर डाली हुई है। यदि आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर ले और pdf लेने के लिए Telegram चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में हम करेंगे computer के सभी के सभी क्वेश्चन। तो स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट होने वाली है ये वीडियो आपकी, तो प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिएगा। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है, the dash is an intermediary device between the CPU and monitor, ठीक है। सीपीयू और मॉनिटर के बीच में मध्यस्थ युक्ति क्या है? तो सबसे पहले तो आपसे पूछा गया है, आप सभी को पता है सीपीयू और मॉनिटर, मॉनिटर का क्या काम है, आपको डिस्प्ले करना कोई भी चीज़, ठीक है, यानी कि आउटपुट को डिस्प्ले करना। तो इन दोनों के बीच में इंटरमीडिएरी डिवाइस का काम कौन करता है, तो वो करता है वीडियो कंट्रोलर, ठीक है। वीडियो कंट्रोलर का काम क्या होता है, आउटपुट इमेज को जनरेट करना आपको दर्शाने के लिए, ठीक है, डिस्प्ले करने के लिए आउटपुट को क्या करना, जनरेट करना, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा वीडियो कंट्रोलर। तो यहाँ पर आपका एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, ये आपका सीपीयू है, सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में आपका क्या होता है। यहाँ पर बात हुई है सीपीयू और आपकी मॉनिटर के बीच में, तो वीडियो कंट्रोलर। यदि आपसे पूछे सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में, ठीक है, तो वहां पर आपका क्या होगा, कैसे, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। सीपीयू और मॉनिटर के बीच में पूछे तो आपका वीडियो कंट्रोलर, और सीपीयू और आपका मेन मेमोरी के बीच में पूछे तो आपका आंसर होगा यहाँ पर कैसे। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जरूर पूछा जाता है, ये भी आप नोटिस जरूर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the translator use to convert the code written in assembly language to machine language, ठीक है। इसका आंसर आपका क्वेश्चन में ही छिपा है कि असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कौन परिवर्तित करता है, तो वो कौन करता है, असेंबलर, ठीक है। असेंबलर का काम होता है आपका असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में बदलना, क्योंकि आपका जो computer है कौन सी भाषा समझता है, वो मशीन लैंग्वेज, ठीक है। तो यहाँ पर का आंसर क्या होगा आपका, असेंबलर। तो बाकी के क्वेश्चंस भी हम पढ़ेंगे, क्वेश्चन आपके आए हुए हैं वहां पर हम डिस्कस करेंगे ऑप्शन।
नेक्स्ट है आपका most of the memory in micro computer lose their content when the computer's power is shut down, this type of non permanent memory is called. ठीक है, हिंदी में देखते हैं, जब कंप्यूटर की विद्युत शक्ति को बंद किया जाता है तब माइक्रो कंप्यूटर में अधिकतर मेमोरी अपनी विषय वस्तु यानी कि जो कंटेंट है वो खो देती है। तो इस प्रकार की अस्थायी मेमोरी को क्या कहते हैं? तो इसको हम क्या कहते हैं? वोलेटाइल मेमोरी। ठीक है, आपकी दो तरह की मेमोरी होती है, नॉन वोलेटाइल और वोलेटाइल। वोलेटाइल का मतलब उड़ जाना, आप सभी ने पढ़ा, पढ़ा, पढ़ा होगा ये कि वोलेटाइल क्या होता है, जो चीज़ उड़ जाए यानी कि गायब हो जाए, यही मतलब है। यदि आपको वोलेटाइल का मतलब पता है तो आप आसानी से लगा लेंगे। जैसे ही आपकी पावर सप्लाई बंद होगी तो ये वोलेटाइल मेमोरी अपने सारे कंटेंट क्या कर देती है, खो देती है। और जो नहीं खोती है बिजली जाने पर भी वो क्या होती है, नॉन वोलेटाइल। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा हिंदी वालों के लिए परिवर्तनशील और इंग्लिश के लिए वोलेटाइल। नेक्स्ट है the dash and dash keys let you move the cursor to the beginning और एंड ऑफ अ लाइन। ठीक है, डैश और डैश कुंजी आपको कर्सर को एक रेखा के आदि और अंत में चलाने देती है। ठीक है, आपकी एक लाइन्स है, ठीक है, इस तरह से ये आपका एंडिंग पॉइंट है, ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है। तो दो तरीके से आप जा सकते हैं स्टार्टिंग पॉइंट पे, या तो आप कर्सर से जाइए या फिर माउस से जाइए, ठीक है, या फिर एरो कीज से जाइए। तो यहाँ पर आपकी पूछिए कि शॉर्टकट कीज क्या है जो आपको आसानी से लाइन के स्टार्टिंग में ले जाएगी और एंड में ले जाएगी, तो वो कौन सी है आपकी, वो है होम एंड एंड की। ठीक है, home and and keys. Next question है dash software for creating text based document such as newsletter और ब्रोशर। ठीक है, सॉफ्टवेयर टेक्स्ट आधारित दस्तावेज जैसे न्यूज़लेटर या फिर ब्रोशर बनाने के लिए क्या यूज़ होता है आपका, तो कौन सा सॉफ्टवेयर है जो न्यूज़लेटर और ब्रोशर बनाने के लिए यूज़ होता है, तो वो आपका होता है वर्ड प्रोसेसिंग। ठीक है, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपका न्यूज़लेटर बनाने के काम आते हैं। जैसे कि, जैसे उदाहरण देखते हैं एम एस वर्ड। ठीक है, एम एस वर्ड हो गया, वर्ड पैड हो गया, ये आपके सॉफ्टवेयर हैं जो आप न्यूज़ लेटर बनाने के काम करते हैं। ठीक है, कोई भी आपको नोट तैयार करना है तो आप किस में करते हैं, एम एस वर्ड, वर्ड पैड वगैरह में करते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a dash can copy a printed page of text और a graphic into the computer memory freeing you from creating the data from scratch. ठीक है, एक कंप्यूटर मेमोरी में टेक्स्ट के एक मुद्रित पृष्ठ या एक ग्राफिक की प्रतिलिपि बना सकते हैं, स्क्रैच से डाटा बनाने से आपको मुक्त कर देते हैं। तो वो कौन करता है? ठीक है, प्रिंटेड पेज की जो टेक्स्ट कॉपी है वो कौन करता है, ये तो आपको पता ही होगा, स्कैनर। आप मोबाइल में भी यूज़ करते हैं आजकल तो स्कैन, आपको कोई भी हार्ड कॉपी की सॉफ्ट कॉपी चाहिए, ठीक है, प्रिंटेड पेज चाहिए टेक्स्ट का, तो आप क्या करते हैं, मोबाइल में स्कैनर अपना जो ऐप है वो ओपन करते हैं, उसकी फ़ोटो क्लिक करते हैं और सेव कर लेते हैं, ठीक है। आपको फर्दर यूज़ के लिए कोई भी उसमें कार्य करना है तो आप कर सकते हैं। तो ये किसका कार्य होता है, स्कैनर का। नेक्स्ट है, dash is not only unwanted, it clogs your email account and uses unnecessary server spaces. Dash ना केवल अवांछित है, ये आपके ईमेल खाते को रोक देता है और अनावश्यक सर्वर स्थान का प्रयोग करता है। आप जैसे सभी के पास आजकल तो जीमेल होगी, आप सभी के पास मेल्स आती हैं, ठीक है, जिनको आप नहीं जानते, ठीक है, अवांछित होती हैं, अनसोलिसिटेड होती हैं, यदि आप उनको नहीं चाहते आपके पास आती रहती हैं तो वो सारी किस्में आती हैं आपकी स्पैम ईमेल में, ठीक है। आपकी जैसे कि मेमोरी वो ज़्यादा ख़राब ना करे तो किस में आ जाती हैं आपकी स्पैम ईमेल हम उनको बोलते हैं। नेक्स्ट है, dash programs for designing illustrations और मैनिपुलेटिंग फोटोग्राफ्स, मूवीज और एनिमेशन। तो कौन सा प्रोग्राम है आपका जिसको आप मैनिपुलेट करने के लिए, फोटोग्राफ को चेंजेस करने के लिए, मूवीज़ और एनिमेशन करने के लिए यूज़ करते हैं, तो वो कौन से होते हैं आपके ग्राफिक सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है। ग्राफिक सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं आप फोटोग्राफी में कोई भी आपको चेंज करना है, जैसे कि एग्जांपल आप सभी को पता होगा एडोब फोटोशॉप, एडोब फोटोशॉप। आप सभी ने फॉर्म फिलअप किया है, आप सभी को पता है आपके पास फोटो होती है, जब आप फॉर्म फिल करवाने जाते हैं तो फॉर्म वाला क्या करता है, यहाँ पर आपकी डेट लिख देता है उस फोटो पे, ठीक है। यानी कि कोई भी उसने मैनिपुलेट करा, कोई भी उसमें चेंज किया है तो वो क्या यूज़ करेगा, एडोब फोटोशॉप कर लेगा, या इसके अलावा कोई भी उसके पास दूसरा सॉफ्टवेयर होगा तो उसका यूज़ करके वो उसमें आपकी जो डेट है यहाँ पर फोटो पर अप्लाई कर देगा और फिर इसको स्कैन करके आपके फॉर्म में वो अटैच कर देगा, ठीक है। तो वो कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं आपके ग्राफिक सॉफ्टवेयर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द डैश जेनरिक टर्म, कौन सी जेनरिक टर्म है आपकी, refers to any piece of hardware, ठीक है। एक जेनरिक शब्द डैश हार्डवेयर के किसी टुकड़े से संबंधित है, ठीक है। तो हार्डवेयर को हम क्या बोलते हैं, डिवाइस, ठीक है। तो हार्डवेयर को हम क्या बोलते हैं, किस टर्म से भी जानते हैं, डिवाइस के नाम से भी, ठीक है। आप सभी को पता है इनपुट डिवाइस होते हैं, एक आपके आउटपुट डिवाइस होते हैं, ठीक है। तो आउटपुट डिवाइस आपके जो डिवाइसेस हैं सारे के सारे हार्डवेयर्स में आते हैं, ठीक है। जैसे प्रिंटर हो गया आपका, इस तरह के स्पीकर्स हो गए, मॉनिटर हो गए, तो इनको आप क्या बोलते हैं, डिवाइसेस भी बोलते हैं। नेक्स्ट है, personal computers are also called dash because they are among the smallest computer created for people to use, ठीक है।
निजी कंप्यूटर को डैश भी कहते हैं क्योंकि ये लोगों द्वारा प्रयोग किए जाने के लिए बनाए गए सबसे छोटे कंप्यूटर हैं। अब सबसे छोटे हैं तो कौन से कंप्यूटर होंगे, वो आपके माइक्रो कंप्यूटर। तो साइज़ के अकॉर्डिंग आपके डिवाइड होते हैं, नैनो तो आपका यूज़ कोई टाइप नहीं होती, तो सबसे छोटे होते हैं जो साइज, साइज़ के अकॉर्डिंग वो आपके कौन से होते हैं, माइक्रो कंप्यूटर होते हैं। और इनको हम पीसी भी बोलते हैं, यानी कि पर्सनल कंप्यूटर भी हम इन्हें कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है dash keys are modifiers keys. तो कौन सी कीज हैं आपकी जिन्हें हम रूपांतरण कुंजियां कहलाती हैं। रूपांतरण का मतलब किसी भी कीज के कार्य को ये रूपांतरित कर देती हैं, मॉडिफाई कर देती हैं। मॉडिफाई का मतलब कोई भी चेंज कर देती हैं उनके कार्य में, तो उनको हम क्या बोलते हैं, मॉडिफायर्स कीज। तो ये कौन कौन सी होती हैं आपकी, control shift and alt keys. ठीक है, तो किसी भी कीज़ के कार्य को मॉडिफाई करने के लिए जो हम यूज़ करते हैं वो मॉडिफायर कीज़ होती हैं। और वो कौन-कौन सी होती हैं, shift, control and alt. Next है a dash stores data on both sides of its disk numbered as 0 and side 1। ठीक है, and each side has its, has its own read and write head. एक डैश अपने डिस्क के दोनों जिसे साइड 0 और साइड 1 की संख्या दी गई है और आंकड़े भंडारित करती है और प्रत्येक तरफ इसका अपना लेखन पठन शीर्ष होता है, तो वो कौन सा होता है आपका डिस्केट। ठीक है, फ्लॉपी डिस्क भी हम इनको बोलते हैं, मैग्नेटिक डिस्क भी बोलते हैं, फ्लॉपी डिस्क, या फिर यहाँ पर आपका आंसर होगा डिस्केट। दो, दोनों साइड जो डेटा है वो रखती है, जिसको हम 0 और 1 के नाम से जानते हैं, और हर एक साइड का अपना रीड एंड राइट हेड होता है, तो वो क्या होता है, डिस्केट। नेक्स्ट क्वेश्चन है a dash is a set of instruction that makes the computer perform task. Dash निर्देशों का एक समुच्चय है जो एक कंप्यूटर से कार्य कराता है। तो कार्य कराता है कौन होता है, सेट्स ऑफ प्रोग्राम्स। ठीक है, सेट्स ऑफ प्रोग्राम को हम क्या बोलते हैं, सॉफ्टवेयर। क्या बोलते हैं, सॉफ्टवेयर। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है a dash terminal does not process और store data, it is simply an input output device that functions as a window into a computer located somewhere else. ठीक है, एक ऐसा चीज़ बतानी है आपको जो आप सिंपली एज ए इनपुट और आउटपुट डिवाइस की तरह यूज़ करता है। ठीक है, कहीं भी आप उसको लोकेट कर दो, सिर्फ द-, दिखाने के लिए यूज़ करता है, ना तो वो स्टोर करता है ना वो प्रोसेस करता है। ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एक डम टर्मिनल। ठीक है, टर्मिनल आपके तीन तरह के होते हैं, एक इंटेलिजेंट होता है आपका, एक इंटेलिजेंट टर्मिनल होता है, एक आपका डम टर्मिनल होता है गूंगा, और एक आपका स्मार्ट होता है। तो तीनों में डिफरेंस क्या है? जो प्रोसेस भी करे और स्टोर भी करे वो क्या होता है आपका इंटेलिजेंट, ठीक है, वो क्या होता है आपका इंटेलिजेंट होता है। जो प्रोसेस भी ना करे और स्टोर भी ना करे, केवल और केवल आपको दर्शाए, ठीक है, एज ए विंडो हम यूज करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, डम टर्मिनल बोलते हैं, ठीक है। और इसका स्मार्ट क्या होता है, ये कंटेन सम प्रोसेसिंग पावर होती है but knows as much as intelligent, ठीक है। इसके पास प्रोसेसिंग पावर तो होती है लेकिन इतनी नहीं होती जितनी इंटेलिजेंट टर्मिनल के पास होती है, ठीक है। तो तीनों टर्मिनल आपको याद रखने हैं, जो भी आपसे पूछा जाए तो आप लगा देंगे आंसर में। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा डम टर्मिनल और गूंगा टर्मिनल। नेक्स्ट है a popular type of hand held computer is. तो हैंड हेल्ड कंप्यूटर जो आपका पॉपुलर है उसको हम क्या बोलते हैं, हैंड हेल्ड प्रकार के कंप्यूटर का एक लोकप्रिय प्रकार है तो उसको हम बोलते हैं पीडीए, ठीक है, पीडीए पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, ठीक है, पीडीए बोलते हैं। नेक्स्ट है in any window application a dash shows you where the next character will appear as you type, ठीक है। तो कौन सी विंडो एप्लीकेशन है वो, किसी विंडोज अनुप्रयोग में एक डैश आपको दिखाता है कि अगला अक्षर कहाँ आएगा जब आप टंकन करेंगे, ठीक है। तो वो कौन दर्शाता है आपका ब्लिंकिंग बार, ठीक है, कौन सा बार होता है, ब्लिंकिंग बार होता है। नेक्स्ट है a dash is usually a powerful personal computer with special software and equipment that enables it to function as the primary computer in the network, ठीक है। एक विशेष सॉफ्टवेयर और उपकरणों के साथ एक शक्तिशाली निजी कंप्यूटर है जो नेटवर्क में प्राथमिक कंप्यूटर के रूप में कार्य करने में इसे सक्षम बनाता है। तो वो क्या होता है आपका नेटवर्क सर्वर, क्या होता है वो आपका नेटवर्क सर्वर होता है, ठीक है। वर्क स्टेशन यहाँ पर आंसर नहीं होगा, वर्क स्टेशन आपका क्या होता है, एक आपका स्पेशल कंप्यूटर होता है, ठीक है, जिसको एक पर्सन एक टाइम पे यूज कर सकता है, ठीक है, एक पर्सन एक टाइम पे यूज कर सकता है। अभी हमने किया था personal digital assistant hand held device आपका ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका नेटवर्क सर्वर। नेक्स्ट है the largest dash can handle the processing need of thousands of user at any given moment, ठीक है। सबसे बड़ा डैश किसी दिए गए समय पर हजारों प्रयोक्ताओं की प्रसंस्करण आवश्यकताओं को संभाल सकता है, तो वो कौन सा होता है, मेन फ्रेम आपका होता है, ठीक है। साइज के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा होता है आपका मेन फ्रेम कंप्यूटर, ठीक है।
जो आपके बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जहां पर एक साथ में बहुत सारा डाटा प्रोसेस करना होता है, तो वहां पर आप क्या यूज़ करते हैं, मेन फ्रेम कंप्यूटर का यूज़ करते हैं, जहां पर एक साथ एक टाइम में मल्टी यूजर्स क्या करते हैं, कार्य करते हैं। ठीक है, तो ये आपके क्या होते हैं, मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। ठीक है, जो आपके बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वहाँ पर ये आपका यूज होता है। नेक्स्ट है and dash tell the computer how to use its own components. ठीक है, एक डैश कंप्यूटर को बताती है कि इसके घटकों को कैसे प्रयोग करना है, तो कौन बताता है, वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, यानी कि कंप्यूटर को ऑपरेट कैसे करना है तो वो कौन बताता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, जब आप कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम आपका ऑन होता है, तो ये सुनिश्चित करता है कि आपके कंप्यूटर के सारे के सारे जो आपके डिवाइस हैं सही तरह से कार्य कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ठीक है, वो आपका कौन कार्य करता है, ये सारा का सारा ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट है A dash PC offers all the functionality of a net notebook PC, but they are lighter and can accept input from a special pen like a stylus or digital pen. ठीक है, तो हिंदी के लिए है, एक आपका है पीसी, एक नोटबुक पीसी के सभी काम करता है, परंतु वे हल्के होते हैं और विशेष पेन स्टाइलस एक डिजिटल पेन से आ-, आवक स्वीकार करते हैं। जैसे कि आज तो आप सबके पास भी होंगे, पहले एक मोबाइल्स भी आते थे जिनके साथ नोकिया के आते थे, जिनके साथ स्टाइलस भी आती थी, पेंसिल भी आती थी। ठीक है, सैमसंग के तो अधिकतर मोबाइल्स के साथ आती हैं, लेकिन आप उनको क्या बोलते हैं, टैबलेट्स बोलते हैं। ठीक है, टैबलेट्स के साथ क्या आता है, स्टाइलस आता है, जिसका यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, कोई भी आपको इनपुट देना है तो आप दे सकते हैं। स्टाइलस यानी कि पेंसिल। ठीक है, जैसे डिजिटल बोर्ड भी आप सभी ने देखे होंगे, तो डिजिटल बोर्ड पे यदि आपको लिखना है तो आप स्टाइलस की हेल्प से आप लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर छोटे पूछा है तो उनको हम क्या बोलते हैं, टैबलेट्स बोलते हैं। नेक्स्ट है the dash is swivelling lever mounted on a stationary base, ठीक है, that is well suited for playing video games. तो उसको हम क्या बोलते हैं, जो आपका फिक्स बेस के ऊपर होता है इस तरह से, ठीक है, उसको आप क्या बोलते हैं, जॉयस्टिक बोलते हैं, जो वीडियो गेम खेलने के काम आता है। ठीक है, बचपन में आपने बहुत सारे गेम खेले होंगे, तो जब आपने गेम्स खेले होंगे बाहर जाकर आप खेलते थे टोकन लेकर, तो जॉयस्टिक का आप यूज़ करते थे। ठीक है, घर पे तो ज़्यादा आप यूज़ नहीं करते थे क्योंकि महंगे होते थे, लेकिन दुकान पर जाके बचपन में आपने बहुत खेले होंगे इस तरह के गेम्स, तो वो कौन से होते हैं आपके जॉयस्टिक हम उनको बोलते हैं।
नेक्स्ट है the dash operator takes a number of variables as its input and produce an output of one if any of the input are one. मतलब क्या है, ऑपरेटर आगत के रूप में चरों की एक संख्या लेता है और एक का निर्गत उत्पादित करता है। यदि आगतों में से कोई भी एक एक हो तो वो कौन सा होता है आपका और गेट। तो सभी के सभी हम एक बार देख लेते हैं। तो आपका और गेट क्या होता है, इस तरह से आपका और गेट होता है, ठीक है। यदि आप इनपुट देते हैं तो इनपुट आपके किस तरह के हो सकते हैं, वन वन, ठीक है, जीरो जीरो, उसके बाद जीरो वन, या फिर दोनों जीरो, दोनों जीरो तो आपके हो गए वन जीरो, ठीक है। मतलब क्या है, जब आपका वन वन आप देंगे तो और क्या देगा आपको, वन देगा। जब आप जीरो जीरो देंगे तो आपको आउटपुट क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। जब आप जीरो और वन देंगे, यहाँ पर जीरो और यहाँ पर वन, तो आपको आउटपुट क्या मिलेगा, वन मिलेगा, ठीक है। जब आप वन और जीरो देंगे तब आपको आउटपुट क्या मिलेगा, वन मिलेगा। और जब आप वन वन देंगे तब भी आपको वन मिलेगा। मतलब क्या है, आपको आउटपुट वन मिले, किस केस में मिल रहा है आपको वन, पहले केस में, तीसरे केस में और चौथे केस में, जब कोई भी एक इनपुट आपका क्या हो, वन हो, ठीक है। कोई भी एक इनपुट आपका वन है तो आपको आउटपुट क्या मिलेगा, वन मिलेगा। और वो किस केस में होगा, वो केवल और केवल और गेट में होगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है और गेट में। बाकी भी देख लेते हैं, एंड गेट में आपका क्या होता है, एंड गेट में क्या होता है, ये आपका एंड गेट होता है। जब आप जीरो जीरो देंगे तो आपको जीरो मिलेगा, वन जीरो देंगे तो आपको जीरो मिलेगा, जीरो वन देंगे तब भी आपको जीरो मिलेगा, वन आपको तब मिलेगा तब दोनों के दोनों इनपुट आपके क्या हों, वन और वन हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरे और तीसरे केस में एक इनपुट आपका वन था लेकिन फिर भी आपको क्या मिला, जीरो मिला, ठीक है, एंड के केस में। नोट के केस में आपका उल्टा होता है, ये आपका नोट होता है। यदि आप जीरो देंगे तो आपको वन मिलेगा, यदि आप वन देंगे तो आपको जीरो मिलेगा, उल्टा मिलेगा आपको, ठीक है। और जोर क्या होता है आपका, एक्सक्लूसिव और होता है, ठीक है, एक्सक्लूसिव और होता है, ठीक है। तो इसके आपके इनपुट में बता देता हूँ, यदि आपको वन वन दोगे तो आपको जीरो मिलेगा, यदि आप जीरो जीरो देंगे तो आपको जीरो मिलेगा, जीरो वन पर भी आपको वन मिलेगा और वन जीरो पर आपको क्या मिलेगा, वन मिलेगा। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कोई भी एक वन था लेकिन आपको आउटपुट क्या मिला, जीरो मिला। तो यहाँ पर जोर भी आपका आंसर नहीं हो सकता। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, और कोई भी एक इनपुट वन होने पर आपको आउटपुट वन मिले तो क्या होता है आपका और। तो जोर में आपको याद रखना है, जोर में आपको मिलते कैसे हैं आउटपुट, ये भी मैं बता देता हूँ। तो जोर में क्या होता है आपको ये ध्यान रखना है, आप यूज़ करते हैं A not B plus B not A, तो ये आपका जोर का आउटपुट होता है।
ठीक है, यदि आप वन दे रहे हैं तो आपने पहले आपने इनपुट दिया वन वन, ठीक है, लिख लेते हैं हम वन वन दिया तो आपका वन का उल्टा लेगा वो वन नोट यानी कि जीरो। बी आपका क्या है, ये आपका ए है, ये आपका बी है। कोई एक एग्जांपल बता देता हूँ वन वन में जीरो कैसे आया, बाकी आप कर लेंगे। बी आपने वन दिया, उसके बाद प्लस में बी आपने वन दिया था लेकिन उसका उल्टा लेगा ये बी नोट यानी कि जीरो, और ए आपने क्या दिया है, वन दिया है। ठीक है, ए आपने क्या दिया है, वन दिया है। तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीरो और वन आपका जीरो और जीरो और वन आपका जीरो, तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर जीरो। ठीक है, तो दोनों आपने वन वन दिए थे लेकिन आपको आउटपुट क्या मिला, जीरो। ठीक है, बाकी आप अपने आप कर लेंगे इस तरह से, ये आपको याद रखना है, जोर गेट में आपका ये यूज होता है। नेक्स्ट है Word inserts a dash when the page is full and another page is needed. Word एक डैश डाल देता है जब पृष्ठ भर जाता है और दूसरा पृष्ठ वांछित होता है। तो ये आपका क्या होता है, सॉफ्ट पेज ब्रेक। ठीक है, सॉफ्ट पेज ब्रेक क्या होता है, ऑटोमेटिक होता है। ठीक है, कंप्यूटर अपने आप क्रिएट करता है। कैसे, जैसे आप वर्ड फाइल में काम कर रहे हैं, आपने टाइप करना स्टार्ट किया, जब आपका ये पेज कंप्लीट फिल हो गया तो आपको ऑटोमेटिक दूसरे पेज पर ये ले जाएगा। ठीक है, ऑटोमेटिक दूसरे पेज पर आपको ये ले जाएगा। तो इसको क्या है, कहते हैं हम सॉफ्ट पेज ब्रेक। ठीक है, ये ऑटोमेटिक होता है और कंप्यूटर इसको क्रिएट करता है, आप इसको क्रिएट नहीं करते हैं। लेकिन आप क्रिएट करेंगे किसी को, यदि आप पेज पर लिख रहे हैं, यहाँ पर आपने लिखना स्टार्ट किया और आपने यहाँ पर ब्रेक दे दिया उसी पेज में, अपने आप मैनुअली दिया है, जो यूज़र होता है वो इसको क्रिएट करता है और फिर आपने लिखना स्टार्ट किया, तो उसको क्या बोलते हैं, हार्ड पेज ब्रेक। ठीक है, तो सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्ट पेज कंप्यूटर क्रिएट करता है और हार्ड को आप क्रिएट करते हैं। ठीक है, तो यानी कि Word insert dash when one page is full and another page is needed, तो ये ऑटोमेटिक होता है, तो ये क्या है आपका soft page break. I hope आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the backspace key erase character to the dash of the cursor. ठीक है, जो बैकस्पेस कुंजी होती है कर्सर के डैश अक्षरों को मिटाती है, तो कौन से अक्षरों को मिटाती है, तो यहाँ पर आपने कुछ भी लिखा, मान लीजिए आपने लिखा यहाँ पर My Exam, ठीक है, यहाँ पर आपका एक ब्लिंकिंग कर्सर आता है, तो यदि आप इसने मिटाना चाहते हैं, आपने यहाँ पर कुछ गलत लिख दिया, तो आप बैकस्पेस की दबाएंगे। ठीक है, ये आपकी बैकस्पेस की होती है आपके कीबोर्ड पर। जैसे ही आप बैकस्पेस की दबाएंगे तो आपके कर्सर के जो लेफ्ट वाले हैं, ये आपका राइट है इधर, ये आपका लेफ्ट है, तो आपके जो लेफ्ट वाले हैं वो आपके डिलीट होते चले जाएंगे। ठीक है, आपने एक बार दबाया आपका एम डिलीट होगा, फिर आपने दोबारा दबाया फिर आपका ए डिलीट होगा, फिर आपका एक्स होगा, फिर आपका ई होगा। तो इस तरह से आपने पूरा My Exam delete कर दिया और आपका कर्सर यहाँ पर आ गया।
ठीक है, तो कौन सी साइड के आपके डिलीट हुए हैं, तो आपके लेफ्ट साइड के आपके डिलीट हुए हैं। यदि आपको राइट साइड के करने हैं तो आप किसका यूज करते हैं, डिलीट की का। ठीक है, तो ये आपका आंसर यहाँ पर क्या होगा, लेफ्ट तरफ के। तो अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं की तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा आप कमेंट करके बताएंगे, मुझे उतना ही मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए और अच्छे से अच्छी वीडियो लाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, individual users have their own desktop computer which are connected to one or more centralised computer are called dash server. तो उनको आप क्या बोलते हैं, नेटवर्क सर्वर। इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं पहले भी, नेटवर्क सर्वर हम उनको बोलते हैं। नेक्स्ट है, second generation computer were characterised by, जो सेकंड जनरेशन कंप्यूटर हैं आपके कैरेक्टराइज्ड बाय, तो ये किसके द्वारा हुए थे, दूसरे पीढ़ी के कंप्यूटरों की विशेषता डैश उसके थे। तो किसके थे आपके विशेषता, तो वो थे आपके ट्रांजिस्टर्स। तो आपके जो प्रथम है, फिर सेकंड है, फिर थर्ड है, फिर फोर्थ है, फिर फिफ्थ है। जो फर्स्ट जनरेशन है उनमें आपका क्या था, वैक्यूम ट्यूब, सेकंड में आपके ट्रांजिस्टर्स, थर्ड में आपकी आईसीज, फिर आपके आए थे माइक्रो प्रोसेसर, फिर आपकी एआई। ठीक है, प्रेजेंट में आप क्या यूज़ कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो सेकंड जनरेशन का यहाँ पर पूछा है तो क्या यूज़ करते हैं आप, ट्रांजिस्टर्स। नेक्स्ट है, a dash may have several hundred tracks on each side of each platter. ठीक है, तो हार्ड डिस्क में आपके प्लेटर्स होते हैं इस तरह से बहुत सारे। ठीक है, तो हंड्रेड ट्रैक्स होते हैं आपके। ठीक है, इस तरह से आपके हंड्रेड्स ऑफ ट्रैक्स होते हैं हर एक प्लेटर के साइड में। तो वो किस में होते हैं आपके, वो होते हैं हार्ड डिस्क में। ठीक है, किस में होते हैं, हार्ड डिस्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is free and open software which means it is freely available for use since its source code is available so anybody can use it, modify it and redistribute it. तो वो कौन सा होता है आपका, लाइनक्स होता है। ठीक है, लाइनक्स क्या होते हैं आपके, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होते हैं। एक मुक्त और खुला सॉफ्टवेयर है जिसका अर्थ है कि यह उपयोग के लिए मुक्त रूप से उपलब्ध है, चूँकि, चूँकि इसके स्रोत कोड भी उपलब्ध हैं, इसलिए कोई भी इसका उपयोग कर सकता है, इसे संशोधित व पुनर्वितरित कर सकता है। तो वो कौन से होते हैं आपके, लाइनक्स होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, dash can be characterised into operating system and language translator. ठीक है, डैश को ऑपरेटिंग सिस्टम और लैंग्वेज ट्रांसलेटर में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो किन को आप कर सकते हैं, तो ऑपरेटिंग सिस्टम को आप कर सकते हैं वर्गीकृत किसमें, आपने ऑपरेटिंग सिस्टम में और ट्रांसलेटर में। ठीक है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं सॉफ्टवेयर आपके, उनमें आपके क्या क्या आते हैं, सॉरी जो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं, सिर्फ सिस्टम सॉफ्टवेयर जो होते हैं आपके सॉफ्टवेयर होते हैं आपके सिस्टम, फिर आपके एप्लीकेशन। तो जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं उनको आप सब कैटेगराइज कर सकते हैं, किस किस में आप कर सकते हैं, उसमें आप कर सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम, फिर आपके ट्रांसलेटर्स। ठीक है, तो यही आपसे पूछा है, तो किस में आप कर सकते हैं, तो ये आपका क्या होगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है the basic unit of every website और document on the web is a dash containing the information. Web पर प्रत्येक वेबसाइट या दस्तावेज की आधार इकाई एक डैश है जिसमें सूचना होती है। तो सूचना किसमें होती है, वेब पेज में। ठीक है, जब भी आप ब्राउज़र से, आपका ये ब्राउज़र्स होता है, सर्च इंजन होता है आपका ये, ठीक है, यहाँ पर आप कोई भी वेबसाइट सर्च करते हैं तो आप सर्च करने के बाद एंटर करते हैं तो यहाँ पर आपके वेब पेजेस खुल जाते हैं बहुत सारे, जो क्या कंटेन करते हैं, इंफॉर्मेशन, सूचना जो अपने पास रखते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, वेब पेज। नेक्स्ट है fifth generation computer are based on the concept. जो फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर है वो किस पर बेस्ड थे, आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अभी अभी मैंने बताया था आपका फर्स्ट जनरेशन में आपके क्या थे, वैक्यूम ट्यूब, सेकंड में ट्रांजिस्टर, थर्ड में आईसीस यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट, फोर्थ में माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर किस में थे, फोर्थ में, और फिफ्थ में आपके क्या थे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। नेक्स्ट है the dash is the master folder on the any disk. जो मास्टर फोल्डर है उसको आप क्या बोलते हैं, रूट फोल्डर। ठीक है, रूट फोल्डर क्या होता है आपका, मास्टर फोल्डर होता है। नेक्स्ट है the dash is called the brain of computer. ये तो इजी है, तो ब्रेन ऑफ कंप्यूटर आपका क्या होता है, CPU, central processing unit. Next है a dash software is one which provides certain task that helps in proper maintenance of the computer. ठीक है, एक सॉफ्टवेयर वह है जो कुछ ऐसे कार्य प्रदान करता है जो कंप्यूटर के उचित रखरखाव में मदद करते हैं। तो कंप्यूटर के मेंटेनेंस में कौन हेल्प करते हैं, तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। ठीक है, तो कौन से होते हैं वो, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में आपके आते क्या क्या हैं, जैसे डिस्क फॉर्मेट हो गया आपका, डिस्क फॉर्मेट, या फिर डिस्क क्लीन आ गया आपका। ये आपके यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हैं जो आपके मोबाइल में भी आप देखते होंगे, आपके मोबाइल में भी होते हैं ये। तो वायरस क्लीन, जैसे आप यूज़ कर रहे हैं अपने मोबाइल को, ठीक है, आपकी मेमोरी फिल हो गई या कैसे ज़्यादा यूज़ हो गया, तो आप क्या करते हैं, या तो आप डिस्क क्लीन करेंगे, ठीक है, तो ये सॉफ्टवेयर होते हैं आपके यूटिलिटी, जिससे आपके जैसे कि अनुवांशिक जो डेटा है आपने क्लीन कर दिया, जिससे फिर आपकी जो मेंटेनेंस है वो आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी कंप्यूटर की, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ये आपके उदाहरण है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के। वायरस क्लीन हो गया, डिस्क फॉर्मेट हो गया, डिस्क क्लीन हो गया, डिस्क फ्रेगमेंटेशन हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे। नेक्स्ट है, as the CPU is located on a small chip it is also called. CPU एक छोटी चिप पर स्थित है इसलिए इसको डैश भी कहते हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं, माइक्रो प्रोसेसर भी कहते हैं, ठीक है। ब्रेन ऑफ कंप्यूटर छोटी सी चिप पे ही होता है, सारे के सारे काम करता है, माइक्रो प्रोसेसर होता है आपका छोटा सा चिप, तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, क्योंकि सारे के सारे कार्य काम कौन करता है, ये सीपीयू करता है। नेक्स्ट है, the dash resides on the motherboard and connects the CPU to the other devices that resides on the motherboard. एक मदरबोर्ड पर रहता है, सीपीयू को अन्य युक्तियों से जोड़ता है जो मदरबोर्ड पर रहता है, तो वो कौन होता है आपका, तो वो होता है सिस्टम बस, ठीक है। अब आप देखेंगे जो बस होती है आपकी कितनी होती है, एक आपकी कंट्रोल बस होती है, ये आपकी कंट्रोल बस है, फिर आपकी एड्रेस बस होगी, जो एड्रेस को कंट्रोल करती है वो क्या होगी, एड्रेस बस। जो डाटा को कंट्रोल करेगी वो क्या होगी आपकी डेटा बस, ठीक है। ये सारे के सारे आपके मदरबोर्ड पर रहते हैं, तो इन सभी को क्या बोलते हैं, सिस्टम बस, ठीक है, जो किससे कनेक्ट होते हैं आपके सीपीयू से, ठीक है। ये तीनों के तीनों किससे कनेक्ट रहते हैं, सीपीयू से कनेक्ट रहते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, आपका सिस्टम बस। I hope आपको क्लियर हो गए होंगे तीनों के तीनों, तीनों के समुचित उसको हम क्या बोलते हैं, सिस्टम बस। नेक्स्ट है dash is an E E PROM, ठीक है, इलेक्ट्रिकली इरेजेबल, ठीक है, programmable read only memory based flash memory which can be repeatedly erased and written using electric signal. तो वो कौन सी होती है आपकी, एक डबल ई प्रोम पर आधारित फ्लैश मेमोरी जिसे आप बार बार मिटाया जा सकता है और विद्युत संकेतों का प्रयोग करके लिखा जा सकता है, तो पेन ड्राइव होता है। तो पेन ड्राइव में आप जितनी बार चाहें डाटा लिख सकते हैं, जितनी बार चाहें डाटा को आप इरेज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा होता है आपका पेन ड्राइव। नेक्स्ट है the language processor that translate a single statement of a source program into a machine code, ठीक है। यहाँ पूछा है सिंगल स्टेटमेंट को, ठीक है, मशीन कोड में कन्वर्ट करता है and execute it immediately before moving to the next line, ठीक है, यानी कि लाइन बाय लाइन इंटरप्रेट करे, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरप्रेटर। अभी हमने किया था असेंबलर थोड़ी देर पहले स्टार्टिंग में ही, जो असेंबली लैंग्वेज को क्या करता है, मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है।
उसके बाद होते हैं आपके कंपाइलर और इंटरप्रेटर। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो इंटरप्रेटर होता है, जो सोर्स कोड की स्टेटमेंट होता है उसको मशीन कोड में कन्वर्ट करता है, ठीक है। करता तो कंपाइलर भी यही है, सोर्स कोड को क्या करता है, मशीन कोड में कन्वर्ट, लेकिन जो लाइन बाय लाइन करता है, एक लाइन को किया, यदि उसमें एरर है तो उसको ठीक करेगा, फिर सेकंड लाइन पे जाएगा, फिर सेकंड लाइन को करेगा, फिर थर्ड लाइन पे, यानी कि लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट करता है। और जो पूरे पेज को एक साथ करता है, सभी लाइंस को एक साथ करता है, फिर उसके बाद आपको यदि एरर होगी तो देगा, नहीं तो फिर आगे एग्जीक्यूट करेगा, तो वो आपका क्या होता है, कंपाइलर, ठीक है। ये दोनों में आपको डिफरेंस याद रखना है। इंटरप्रेटर क्या होता है, लाइन बाय लाइन, और एज ए होल, ठीक है, पूरे को एक साथ करे वो क्या होता है, कंपाइलर। नेक्स्ट है, आगे चलते हैं। Dash scans the hard disk for the fragmented files and brings all the fragments together. एक खंडित फाइलों के लिए हार्ड डिस्क को स्कैन करता है और सभी टुकड़े को एक साथ लाता है, तो वो कौन होता है, नाम में ही है आपका, जिसमें भी नाम आपका फ्रेगमेंट जैसा वही आंसर डिस्क फ्रेगमेंटर, ठीक है। तो डिस्क फ्रेगमेंट का काम क्या होता है, जितनी भी आपकी फ्रेगमेंटेड फाइल होती हैं हार्ड डिस्क पर, सभी को रीयूनाइट करता है, कंबाइन करता है, ठीक है, ताकि जो आपका कंप्यूटर है मोर एफिशिएंटली वर्क कर सके, ज़्यादा क्षमता से कार्य कर सके, ठीक है। जितने भी छोटे-छोटे टुकड़े हैं उनको एक साथ लाता है और फिर कंबाइन कर देता है उनको, ठीक है। नेक्स्ट है, in dash technique the temporary storage of input and output data is done in out input output buffering buffer. तकनीक, कौन सी तकनीक में इनपुट और आउटपुट डेटा का अस्थायी भंडारण इनपुट और बफर और आउटपुट बफर में किया जाता है? तो बफर ही यहाँ पर नाम दिया गया है, तो क्या होगा आपका बफरिंग, ठीक है। टेम्परेरी स्टोरेज जो आपका करता है तो वो कौन करता है, बफरिंग। तो आप सभी को पता होगा यदि आपकी डेटा स्पीड कम है, यदि आप मोबाइल में कोई गाना चलाते हैं, ठीक है, इस तरह से आपकी स्क्रीन पर कुछ घूमता रहता है, ठीक है, वो बफरिंग होती रहती है, यानी कि कुछ डेटा बफर स्टोर करेगा, ठीक है, फिर आपको चला देगा, उसके बाद जो बाकी का डेटा है वो साइड बाय साइड आपका एग्जीक्यूट होता रहेगा, ठीक है। तो वो कौन करता है, बफरिंग करता है, ठीक है, आपकी मेमोरी में होते हैं बफरिंग, ठीक है। तो वो क्या होता है आपका बफरिंग बोलते हैं हम, temporary storage of input output data, ठीक है। नेक्स्ट है, dash operating system allows execution of more than one task और प्रोसेसेस कॉन्करेंटली। ऑपरेटिंग सिस्टम एक साथ एक से अधिक कार्यों या प्रक्रियाओं के निष्पादन की अनुमति देता है, तो कौन देता है एक साथ, मल्टी प्रोग्रामिंग या फिर मल्टी प्रोसेसर जिसको हम बोलते हैं। एक टाइम में एक से ज़्यादा टास्क प्रोसेस करे एक साथ, तो उसको हम क्या बोलते हैं, मल्टी टास्किंग या मल्टी प्रोग्रामिंग। तो वो क्या होता है आपका टाइम शेयरिंग, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, टाइम शेयरिंग। यदि यहाँ पर मल्टी प्रोसेसिंग नहीं दिया है तो यहाँ पर आंसर आपका क्या होगा, टाइम शेयरिंग, ठीक है।
नेक्स्ट है by using dash data can be read और रिटर्न मल्टीपल टाइम्स, ठीक है, किसका यूज करके आप जो डेटा को मल्टीपल टाइम रीड कर सकते हैं और राइट कर सकते हैं, तो वो कौन सा होता है आपका, वो होता है कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल, ठीक है। सी डी रोम है तो रीड ओनली मेमोरी है, केवल आप डाटा को रीड कर सकते हैं। सी डी आर रीड है, ये भी डी वी डी में भी आप क्या कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, लेकिन मल्टीपल टाइम्स डाटा को रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, तो री-, री-, रीराइटेबल हम उसको बोलते हैं, ठीक है, जिसमें आप रीराइट कर सकते हैं, दोबारा कोई चीज़ लिखनी है तो आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है first generation computer were made using thousands of dash and were the fastest calculating device of their time. अपने समय के फास्टेस्ट थे, तो वो कौन से थे फर्स्ट जनरेशन में? वैक्यूम ट्यूब हम कर चुके हैं। फर्स्ट जनरेशन में क्या यूज होते थे? वैक्यूम ट्यूब, सेकंड में ट्रांजिस्टर्स। तो ये आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनरेशन का बार बार आपका ये पूछा जाता है, तो आप इसको जरूर करके जाइएगा। नेक्स्ट है small outline D I double M, ठीक है, S O D I M M chips are found in dash computer. छोटी रूपरेखा D I M M chip dash कंप्यूटरों में पाई जाती हैं, तो ये कहाँ पर आपकी ये पाई जाती हैं आपको बताना है, ठीक है, डी आई एम एम, ठीक है, डुअल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल आप इनको बोलते हैं। तो इस तरह की जो आपकी चिप्स होती हैं ये किस में होती हैं? लैपटॉप्स में होती हैं, ठीक है। कहाँ पर यूज होती हैं आपकी ये? लैपटॉप्स में आपकी ये यूज होती है। नेक्स्ट है dash are easy to spot because they always contain an at the rate symbol, ठीक है, इजीली है तो एट the rate symbol आपका किस में होता है? आपका ईमेल एड्रेस में होता है, ठीक है। जैसे आप सभी का ईमेल एड्रेस होगा कोई ना कोई, जैसे My Exam, कैसा पता लगेगा आपको कि ये ईमेल एड्रेस है? क्योंकि इसमें क्या होता है एट the rate, ठीक है, my exam at the rate Gmail dot com इस तरह से, ठीक है। तो एट the rate हमेशा किस में होता है? ईमेल एड्रेस में होता है। नेक्स्ट है dash have two और more processor for a single running process, ठीक है, दो और दो से ज़्यादा आपके प्रोसेसर हो सिंगल रनिंग प्रोसेस में, उसको क्या बोलेंगे? मल्टी प्रोसेस, ठीक है। तो मल्टी प्रोसेस है यानी कि दो से ज़्यादा, तो मल्टी प्रोसेसिंग। नेक्स्ट है dash is an example of magnetic storage media, चुंबकीय भंडारण माध्यम हेतु एक उदाहरण है। तो कि कौन सा है उदाहरण आपका मैग्नेटिक स्टोरेज का? तो हार्ड डिस्क आपका क्या है, एक मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है on and dash media information is stored and read using a laser beam, ठीक है, आप लेजर बीम की हेल्प से जो मीडिया की इंफॉर्मेशन है, सूचनाएँ हैं, उनको आप स्टोर कर सकते हैं और रीड कर सकते हैं। तो वो कौन सा होता है आपका? ऑप्टिकल स्टोरेज होता है, ठीक है। जैसे सीडीज़ वगैरह होती हैं, इसमें आप क्या करते हैं, लेजर बीम की हेल्प से डाटा स्टोर कर सकते हैं और रीड कर सकते हैं, ठीक है, तो ऑप्टिकल स्टोरेज।
नेक्स्ट है the language processor that translates the complete source program as a whole in one go into machine code. अभी अभी हमने किया था कंपाइलर और इंटरप्रेटर, जो लाइन बाय लाइन करे उसको हम क्या बोलेंगे, इंटरप्रेटर, और जो एक साथ पूरे को ले ले, ठीक है, और फिर कन्वर्ट कर दे मशीन कोड में, वो आपका क्या होता है, कंपाइलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the dash bus carries the address location of the data और इंस्ट्रक्शंस। अभी अभी हमने तीन बस के बारे में पढ़ा था, कंट्रोल बस, एड्रेस बस और डेटा बस, और इन सब के पूरे को हम क्या बोलते हैं, सिस्टम बस, ठीक है। तो जो carries the address location of data and instruction उसको हम क्या बोलते हैं, एड्रेस जो लोकेट करता है उसको हम क्या बोलते हैं, एड्रेस बस, ठीक है, एड्रेस बस। और जो डेटा को करे उसको क्या बोलेंगे, डाटा बस, ठीक है, और जो कंट्रोल करे उसको हम क्या बोलेंगे, कंट्रोल बस। नेक्स्ट है the dash is the log that records the location of each file and status of each sector, ठीक है। तो फाइल एलोकेशन टेबल नाम में ही इसका आंसर है, फाइल एलोकेशन टेबल, वो टेबल जो फाइल के एलोकेशन को क्या करती है, लोकेट करती है, ठीक है, हर एक सेक्टर के स्टेटस को बताती है, तो क्या होती है, FAT, file allocation table, ठीक है। एक लॉग है जो प्रत्येक फाइल की अवस्थिति और प्रत्येक सेक्टर की स्थिति को अभिलेखित करता है, FAT, file allocation table, ठीक है। नाम में ही है इसका, फाइल को लोकेट करे टेबल में, फाइल एलोकेशन टेबल। नेक्स्ट है dash software is free of cost and usually bundled up with some operating system और एनी अदर सॉफ्टवेयर। एक सॉफ्टवेयर मुफ्त है और सामान्यतः किसी ऑपरेटिंग सिस्टम या किसी अन्य सॉफ्टवेयर से बांधना होता है। तो ये क्या होता है आपका फ्रीवेयर्स, ठीक है। फ्रीवेयर्स होते हैं जो आपके कम्प्लीटली फ्री होते हैं यूज़ के लिए, ठीक है, जिनको आप यूज़ कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। जैसे कि आप मोबाइल में भी यूज़ करते होंगे, जैसे आपका अडोब रीडर हो गया, स्काइप हो गया, तो ये आपके फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर होते हैं जिनको आप फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अवेलेबल हो जाते हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हैं। एक आपके शेयरवेयर होते हैं, इनमें डिफरेंस क्या है, स्टार्टिंग में तो ये आपके फ्री होते हैं, ठीक है, कुछ समय के लिए, लेकिन आपको इनका यदि एडवांस वर्जन यूज़ करना है तो वो आपका क्या होगा, पेड होगा, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको लालच दे देंगे, यूज़ करो यूज़ करो, जब आप इसके आदी हो जाएंगे फिर आपको आगे इसको यूज़ करना है तो वो आपको क्या करना होगा, पेड करना होता, करना होगा, तो वो आपके क्या होते हैं, शेयरवेयर, ठीक है। तो ये आपका डिफरेंस होता है फ्रीवेयर और शेयरवेयर में। नेक्स्ट है रिजोल्यूशन मेजर्ड इन, तो रिजोल्यूशन को आप किस में मापते हैं, तो आप मापते हैं पीपीआई, पिक्सल पर इंच, ठीक है, पिक्सल पर इंच।
नेक्स्ट है dash cache is small is built inside the CPU. तो कौन सी कैसे आपकी सबसे छोटी होती है और सीपीयू के अंदर बिल्ट होती है? तो सबसे जो छोटी होती है वो आपकी होती है लेवल वन। ठीक है, लेवल वन की जो कैसे होती है सबसे स्मॉलेस्ट होती है, जिसका साइज आठ के बी से लेकर चौंसठ के बी के बीच होता है। ठीक है, सबसे स्मॉलेस्ट कैसे आपकी होती है। ठीक है, और जो आपकी मोस्टली यूज होती है वो क्या होती है आपकी L three, level three. Next question है, in M S Excel to insert a formula in cell we must begin the entry with the operator. तो एम एस एक्सेल में, ठीक है, ये आपके सेल्स होते हैं एम एस एक्सेल में, इस तरह से स्प्रेडशीट का एग्जाम्पल है। यदि आपको इसमें फॉर्मूला इंसर्ट करना है तो आप स्टार्टिंग किससे करते हैं, सॉरी एक मिनट, तो स्टार्टिंग यहाँ पर आपको इस सेल में फॉर्मूला डालना है कोई, तो आप स्टार्टिंग किससे करते हैं, तो आप करते हैं इक्वल से, इक्वल का निशान लगाते हैं, उसके बाद आप फॉर्मूला आपको डालना है जो भी आप डाल देंगे। तो क्या होता है आपका ये इक्वल का साइन। नेक्स्ट है a dash is the smallest storage unit of memory. सबसे छोटी स्टोरेज यूनिट कौन सी होती है आपकी, ठीक है, आप सभी को पता है बिट, बाइट, किलोबाइट, ठीक है, उसके बाद मेगाबाइट, गीगाबाइट, फिर टेराबाइट, इस तरह से आपकी होती हैं। तो यहाँ पर दिया है आपका गीगाबाइट, मेगाबाइट, ए और बी और नन ऑफ this. यदि आपका नन ऑफ this दिया है तो यहाँ पर आपका आंसर होगा नन ऑफ this. यदि आपका नन ऑफ this answer नहीं होता तो तब आपका आंसर यहाँ पर क्या होता, मेगाबाइट, क्योंकि गीगाबाइट आपकी मेगाबाइट से बड़ी होती है, लेकिन सबसे छोटी आपकी कौन सी होती है, बिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है a dash is a software that lets you view web pages, graphics and the online content. तो कौन सा सॉफ्टवेयर होता है आपको जो वेब पेजेस दिखाता है, ग्राफिक्स दिखाता है और ऑनलाइन कंटेंट दिखाता है, ठीक है, तो वो कौन है आपका ब्राउजर। ठीक है, ब्राउजर आप यूज करते हैं जो आपको वेब पेजेस दिखाता है। ठीक है, नेक्स्ट है the video graphics array VGA standard is, जो वीजीए का स्टैंडर्ड है वो आपका कौन सा है, तो आपका है छह सौ चालीस इंटू चार सौ अस्सी पिक्सल। ठीक है, स्टैंडर्ड पूछा है जो जब आया था तो कौन सा स्टैंडर्ड था इसका, छह सौ चालीस इंटू चार सौ अस्सी यहाँ पर आपका आंसर होगा। नेक्स्ट है the dash coordinate and controls the data flow in and out of CPU. तो सीपीयू के आपके पार्ट्स होते हैं, ये आपका सीपीयू होता है, इनपुट, आउटपुट, और इसको कंट्रोल कौन करता है, आपकी कंट्रोल यूनिट। ठीक है, सीपीयू के अंदर एक कंट्रोल यूनिट होता है जो कोऑर्डिनेट करता है और कंट्रोल करता है डेटा को इन और आउट। ठीक है, तो कंट्रोल यूनिट यहाँ पर आपका आंसर होगा। अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट क्या करता है, जितने भी अरिथमेटिक फंक्शन हैं वो सभी के सभी कौन करता है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। ठीक है, जमा करनी है, गुना करनी है, जो भी आपके अरिथमेटिक कैलकुलेशन है सभी के सभी।
नेक्स्ट है एच टी एम एल की फुल फॉर्म बतानी है, तो ये तो बिल्कुल आसान है, hyper text markup language, A answer यहाँ पर आपका हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे आपके सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके हाल फिलहाल के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो यदि आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। और आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी सब्जेक्ट वाइज तो वो भी आपको ज़रूर देखनी है। आपको अलग से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी Haryana SSC previous year question. तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।